दोस्तों आज हम RBL का जो emi infinity pass ये क्या है पूरा डिटेल के साथ जानेंगे। साथ में दोस्तों ये आपको मिलता है, जैसे कि अभी बजाज से मिलकर हमको मिला है, बजाज जो है कंपनी उससे और RBL ने जो मिलके RBL का ये हमारा क्रेडिट कार्ड दिया है बनाकर, वहाँ पर दोस्तों हम जब देख रहे थे तो यहाँ पर emi infinity pass का मतलब क्या है ये हम आपको बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों आप पूरी डिटेल से जानना चाहते हैं तो वीडियोस को पूरा विस्तार से देखिए, क्योंकि हर एक चीज़ को समझे बारीकी से। मान लीजिए दोस्तों आप एक मोबाइल खरीदते हैं तो वहाँ पर क्या होता है कि जैसे दस हज़ार का मोबाइल्स है, दस हज़ार का मोबाइल्स होने के बाद दोस्तों उसकी एक फ़ीस लगती है जो कि प्रोसेसिंग फ़ीस होती है, जैसे कि किसी किसी में एक सौ निन्यानवे रुपये होती है, या फिर हर चीज़ में आप जब EMI में आप कोई भी चीज़ खरीदते हैं तो एक प्रोसेसिंग फ़ीस लगती है। फिर यहाँ पर दोस्तों cashback on processing fees, यानी कि आप जो EMI देते हैं वहाँ पर कुछ टैक्स लगता है, कुछ ना कुछ लगता है। तो वहाँ पर दोस्तों यहाँ पर अगर आप इसे इनेबल कर लेते हैं, RBL का जो है ये क्रेडिट कार्ड है जो कि बाजार से मिलकर भी बना होता है और आपके पास वैसे भी RBL से क्रेडिट कार्ड हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि जब आप EMI पे सामान खरीदेंगे तो आपको कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी सौ प्रतिशत। और नेक्स्ट स्लिप जब आप EMI convert आप कर, कन्वर्ट मतलब कन्वर्ट करते हो EMI, जैसे कि आपने सामान खरीदा सात हज़ार का, फिर उसमें EMI में कन्वर्ट करवाएंगे तो उसकी एक प्रोसेसिंग फीस होती है, वो नहीं लगेगी अगर आपने ये वाला इनेबल कर दिया। अब ये फ़ायदा आपको इसलिए है कि अगर आप ज़्यादा इससे सामान खरीद रहे हैं और मतलब एक साल में दो तीन प्रोडक्ट खरीद लेते हैं तो ये आप इनेबल करेंगे तो सौ परसेंट आपको बेनिफिट मिलेगा, फ़ायदा मिलेगा। इधर दोस्तों आपको cashback on processing fees आपको बीस एवरी जब भी आप कन्वर्ट करवाओगे एक साल के अंदर, वहाँ पर आपको बीस परसेंट का जो हर बार मिलेगा, मतलब हर बार मिलेगा। पहले नेक्स्ट स्लिप में आपको सौ परसेंट मिलेगा, लेकिन फिर हर बार आपको बीस परसेंट का जो है फीस नहीं लगेगी। तो ये इसलिए काम का है, आप अगर इसे सात सौ निन्यानवे एक बार में करवा लेते हैं तो अगर आप ज़्यादा प्रोडक्ट EMI पे ख़रीदते हैं तो ये आपके लिए बेनिफिट है। अगर आप एक दो खरीदते हैं, सिर्फ एक ही ख़रीदा है, फिर दोस्तों आपकी प्रोसेसिंग फीस लगेगी तो आप लगने दीजिए, आपको कोई बेनिफिट नहीं है। अगर आप करना चाहते हैं, ज़्यादा सामान लेना चाहते हैं, इसे इनेबल करेंगे, सात सौ निन्यानवे आपके कट जाएंगे डेबिट कार्ड से, यानी कि आपको पे करने पड़ेंगे। तो दोस्तों I hope ये आपको समझ आया होगा कि ये EMI जिस प्रोडक्ट खरीदते उस पर आपको बेनिफिट देता है और कोई कार्ड पे नहीं, RBL bank की तरफ से ये आपको मिलता है क्रेडिट कार्ड में। दोस्तों I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर कुछ सवाल पूछना है तो कमेंट में लिख सकते हैं।